Good morning everyone. How are you all? कैसे हैं आप सब? आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही है? देखो, अब हमारे सेकंड वीकली टेस्ट आने वाले हैं, इसलिए सभी को घर पर ध्यान से तैयारी करनी है। जो अभी मैंने चैप्टर दिया था ना आपको, जो उस दिन हमने पीछे वीक में जो पढ़ाया था कि कौवा देखता ही रह गया, ठीक है, उसको आप ध्यान से पढ़ना, उसी चैप्टर में से आपका टेस्ट आएगा। इसलिए मैं आपको बार बार यही बोल रही हूँ कि उस चैप्टर को प्लीज़ ध्यान से सभी बच्चे देखें। ओके, तो पहले हम अपनी प्रेयर स्टार्ट करेंगे, यानी श्लोक। तो close your eyes, join your hands. Om सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कदाचित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांति। Open your eyes. प्रणाम बच्चों, जय हिंद। कैसे हैं आप सब? सभी ठीक है? देखो, आज हम क्या पढ़ेंगे पहले ये समझेंगे सही बच्चे। तो आज हम पढ़ेंगे अपनी परिवेश वाली बुक। आज हम एमिटी में कुछ भी नहीं करेंगे, आज हम ओनली परिवेश वाली बुक पढ़ेंगे और उसमें है स्टोरी आपकी कौन जीता और कौन हारा। कौन जीता और कौन हारा। तो इस कहानी में हमको कुछ सीखने को मिलेगा, तो हम इसे पढ़ेंगे। तो पहले हम सीखेंगे कि हमें कभी भी किसी भी बात का घमंड नहीं करना चाहिए। जब हम किसी बात का घमंड करते हैं ना, तो वो अक्सर लोग धोखा खाते हैं, वो कभी कामयाब नहीं बनते। ठीक है, इसलिए हमको कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। और दूसरा है कि हम अपनी बुद्धिमानी से ताकतवर को भी हरा सकते हैं, चाहे वह कोई भी हो। अगर हम अपनी बुद्धि का अच्छे से इस्तेमाल करेंगे तो हम किसी को भी ताकतवर को हरा सकते हैं। और तीसरा है कि हमको कभी भी किसी को नहीं सताना चाहिए, चाहे वो व्यक्ति हो, चाहे वो पशु पक्षी हो, कोई भी हो।
ठीक है? हम, हमारा कर्तव्य बनता है कि हम किसी दूसरे की हेल्प करें, ना कि उसे सताएँ। तो आज हम अपनी स्टोरी में यही पढ़ेंगे। तो स्टोरी का नाम है आपकी, यानी कहानी का नाम है कौन जीता और कौन हारा। तो सभी बच्चे निकालेंगे परिवेश वाली बुक, फटाफट से परिवेश वाली बुक निकालेंगे और सभी को मेरे साथ ही उसकी रीडिंग करना है, ठीक है? और मैंने अभी आपको बताया था कि जो पिछले वाले वीक में जो मैंने आपको पढ़ाया था, वह चैप्टर सभी बच्चे ध्यान से पढ़े, स्टोरी को। स्टोरी को सबसे ज़्यादा ध्यान से पढ़ना है, उसी में से आपके क्वेश्चन आंसर आएँगे, ठीक है? और जो आपकी एक्सरसाइज है वो तो आएगी ही आएगी, बट स्टोरी को थोड़ा ध्यान से पढ़ना है, ठीक है? चलो परिवेश वाली बुक निकालें सभी बच्चे। तो ये आपकी स्टोरी है, कौन हारा कौन जीता। पेज नंबर है nine five ninety five, nine five ninety five. देखो पहले हम ये पिक्चर देखेंगे, इस पिक्चर में कौन कौन से जानवर हैं। पहले हम ये देखेंगे कि इस पिक्चर में कौन कौन से जानवर हैं। देखो ये कौन है, लोमड़ी, ये है बंदर, और ये है खरगोश, ये है भालू और ये है हाथी। ठीक है, ये कितने जानवर हैं देखो। ठीक है, अब हम इसे पढ़ेंगे स्टोरी को, कौन हारा कौन जीता। सभी बच्चे मेरे साथ पढ़ेंगे, ठीक है बेटा, क्योंकि अब आपके फिर मार्च में आपके एग्ज़ाम आएंगे, इसलिए सभी बच्चे अपनी पढ़ाई थोड़ा ध्यान से करते रहें, ठीक है बेटा। चलो हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं। एक शेर था, एक शेर था, वह बहुत बलवान था। उसकी लंबी लंबी मूछें थीं। अभी आपने देखा था ना, एक शेर था, कितना मोटा है, इसमें दिख रहा है, इसमें ने नहीं है इसमें कोई शेर, ठीक है, वो शेर आपका पीछे वाले पेज पर है, ठीक है। अब ये देखो, ये इतने जानवर हैं, पहले हम इसके विषय में पढ़ेंगे। गर्दन पर बड़े बड़े बाल थे। आपने पिक्चर देखी है ना शेर की, कैसा होता है वो, तेज नुकीले दांत थे और पंजों पर बड़े बड़े नुकीले नाखून थे।
उसे सभी जानवरों से शर्त लगाने में बड़ा मज़ा आता था। तो शेर कैसा था? बहुत बलवान था, उसकी लंबी लंबी मूछें थीं, गर्दन पर बड़े बड़े बाल थे, नुकीले दांत थे और बड़े बड़े पंजे नुकीले नाखून थे। और उसे क्या शौक था? जानवरों से शर्त लगाने का शौक था और उसे बड़ा मज़ा आता था। वह पहले तो शर्त लगाता और फिर जानवर के हार जाने पर उसे मारकर खा जाता। पहले तो वो शर्त लगाता था और सभी जानवर फिर हार जाते थे ना, जो भी हार हार जाता था वह उसे मारकर खा जाता था। बेचारे जानवर परेशान थे, इसलिए जानवर परेशान थे ना, क्योंकि वो मारकर खा जाता था। पहले शर्त लगाता था और फिर उनको मार मारकर खा जाता था, क्योंकि वो शर्त हार जाते थे। अब क्या करें? वे शेर से वे शेर से बचने का उपाय सोचने लगे। एक दिन बंदर को एक तरकीब सूझी। वह दौड़कर धम्मक हाथी के पास पहुँचा। एक हाथी था, उस हाथी का नाम था धम्मक। धम्मक मज़े से अपनी सूंड में पानी भर भर कर फेंक रहा था। तो हाथी का क्या नाम था? धम्मक। वह क्या कर रहा था? अपनी सूंड में पानी भर भर कर फेंक रहा था। वहाँ पर भालू, खरगोश, लोमड़ी भी थे। वहाँ कौन कौन से जानवर थे? भालू, खरगोश और लोमड़ी। बंदर बोला, मेरे पास शेर को मज़ा चखाने की एक तरकीब है। बंदर ने बंदर ने बोला था ना, किसने बोला? बंदर ने। किसको तरकीब सूझी? बंदर को। क्या सिखाने का? कि शेर को मज़ा चखाने का। सब बोले, बताओ बताओ, क्या है वह तरकीब? Then page number. फिर बंदर ने सबको अपनी तरकीब बताई। सभी खुशी से सभी खुशी से उछल पड़े। सर्दी के दिन थे।
जब बंदर ने तरकीब बताई ना तो सभी खुशी से उछल पड़े। और किसका मौसम था? सर्दी का। मौसम भी अच्छा था। गर्मी से सर्दी का मौसम अच्छा होता है ना तो इसलिए जानवरों को मौसम भी अच्छा लग रहा था। तो मौसम भी अच्छा था। शेर धूप में बैठा हुआ था। बंदर ने बहुत से कंकड़ पत्थर इकट्ठे किए। बंदर ने बहुत से कंकड़ पत्थर इकट्ठे किए और पेड़ पर चढ़कर शेर को मारने लगा। कौन मारने लगा? बंदर। क्या मारने लगा था? कंकड़ पत्थर। शेर को बहुत गुस्सा आया। जब मार रहा था ना तो शेर को गुस्सा आ गया। तभी वहाँ धम्मक हाथी आ गया। शेर बोला, धम्मक, आज तो तुम्हें मेरे साथ शर्त लगानी होगी। शेर ने किसे बोला था? धम्मक से। और धम्मक कौन था? यानी हाथी। ठीक है? धम्मक ने शेर ने किससे बोला था? धम्मक से। और धम्मक किसका नाम था? हाथी का। तो धम्मक बोला, कैसी शर्त महाराज? शेर ने कहा, देखो, सामने पेड़ पर एक बंदर है। हम दोनों बारी बारी से ऊँची आवाज़ निकालेंगे। जिसकी आवाज़ से पेड़ पर बैठा बंदर नीचे गिर जाएगा, वही जीतेगा। अब देखो शेर ने हाथी से क्या शर्त लगाई? शेर ने हाथी से यानी धम्मक से क्या शर्त लगाई? सामने पेड़ पर एक बंदर है, हम दोनों बारी बारी से ऊँची आवाज़ निकालेंगे, जिसकी आवाज़ से पेड़ पर बैठा बंदर गिर जाएगा वही जीतेगा। सभी बच्चे ध्यान से कहानी सुनेंगे ये वाली स्टोरी। इसी में से बेटा आपके क्वेश्चन आंसर बन रहे हैं मौखिक वाले, प्लीज़ ध्यान से सुने इसे, ठीक है। हाथी बोला, हाथी बोला, नहीं नहीं महाराज, कहाँ आप और कहाँ मैं, मैं आपकी तरह नहीं दहाड़ सकता। शेर बोला, यदि तुमने मना किया तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा। और शेर बोला हाथी से, क्योंकि वो सबको डराता था ना, तो शेर ने बोला हाथी से, यदि तुमने मना किया शर्त लगाने को और ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा। Then page number हाथी ने कहा, ठीक है महाराज, पर मेरी भी एक शर्त है। यदि आप हारे तो आपको यह जंगल छोड़कर जाना होगा। और हाथी ने क्या शर्त लगाई शेर से कि हाँ ठीक है, मैं आपकी शर्त मानता हूँ, लेकिन मेरी भी आपको एक शर्त माननी होगी कि आपको हारने पर, यदि आप हारते हो तो यह जंगल छोड़कर आपको जाना होगा। बोलिए मंजूर है? हाथी ने बोला शेर से, बोलिए आपको मंजूर है? तो शेर ने हंसकर कहा, हाँ हाँ मंजूर है। क्योंकि शेर तो घमंडी था ना, इसलिए शेर ने हंसकर कह दिया कि हाँ हाँ मंजूर है। इतने में जंगल के और भी कई जानवर वहाँ इकट्ठे हो गए। इतने में जंगल में और भी जानवर थे ना, वो सभी इकट्ठे हो गए। बस फिर क्या था, शेर जोर से दहाड़ा। शेर ने अपनी जोर से आवाज़ निकाली, यानी कि दहाड़ा। बंदर ने लपक कर पेड़ की डाल पकड़ ली। जब शेर दहाड़ने लगा तो बंदर ने क्या किया, पेड़ की डाल पकड़ ली। इतनी कसकर कि शेर दहाड़ते दहाड़ते थक गया, पर बंदर ने पेड़ की डाल नहीं छोड़ी। बंदर इतनी देर तक दहाड़ता रहा, सॉरी शेर इतनी देर तक दहाड़ता रहा कि वो दहाड़ते दहाड़ते थक गया, लेकिन बंदर ने पेड़ की डाल नहीं छोड़ी। अब धमक हाथी की बारी थी, यानी कि अब जो धमक था ना, हाथी का नाम था ना धमक, तो अब उसका भी चांस आया। पहले तो लॉयन का चांस आया था ना, और फिर एलिफेंट यानी कि धमक हाथी का चांस आया। बारी बारी से थे ना, दोनों की शर्त लगी हुई थी, तो अब धमक हाथी की बारी थी। उसने चिंघाड़ना शुरू किया। एक चिंघाड़ से ही बंदर नीचे गिर पड़ा। जब हाथी ने चिल्लाना शुरू करा ना, अपनी आवाज़ निकाली, तो बंदर उसकी एक ही चिंगाड़ से नीचे गिर पड़ा। बेचारे शेर ने सिर झुका लिया। उसको घमंड था कि हाँ मैं दहाड़ता हूँ तो मेरे डर की वजह से ये बंदर डाल को छोड़ देगा, लेकिन नहीं छोड़ी उसने। जब हाथी ने चिंगाड़ना शुरू किया तो उसकी चिंगाड़ से बंदर नीचे गिर पड़ा और बेचारा शेर सिर झुका लिया। शेर ने क्या किया, अपना सिर झुका लिया। वह कुछ नहीं बोल सका, वह कुछ नहीं बोल सका और चुपचाप जंगल से चला गया। अब बंदर ने उसको हरा दिया, क्योंकि आइडिया तो बंदर के दिमाग में आया था ना, और चिंगाड़ना शुरू किसने कर दिया? हाथी ने। तो वो किसने भगा दिया? हाथी ने उसे जंगल से भगा दिया। तो आपको इस कहानी से क्या शिक्षा मिली? हमको कभी भी किसी बात का घमंड नहीं करना चाहिए और हम अपनी बुद्धिमानी से, यानी कि अपने दिमाग से ताकतवर को भी हरा सकते हैं। जैसे कि अभी आपने देखा ना, बंदर कितना सा है और शेर कितना बड़ा है, लेकिन बंदर ने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल किया, अपने दिमाग का इस्तेमाल किया और शेर ने अपनी बुद्धि का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि वह अपने घमंड में रहता था। उसे था कि मैं दहाड़ता हूँ तो मैं इन सबको अपनी शर्त से हरा दूँगा और इन सबको खा जाऊँगा। लेकिन बंदर ने अपना एक आइडिया सोचा और जिससे हाथी को समझा दिया और हाथी ने उसे शेर के सामने चिंगाड़ना शुरू करके उसे हरा दिया। तो इसलिए हमको कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए और अपनी बुद्धि से ताकतवर को भी हम हरा सकते हैं। और तीसरा क्या था कि हमें कभी भी किसी को सताना नहीं चाहिए। जो शेर था ना, वो जंगल के सभी जानवरों को सताता था ना, इसलिए सभी उससे दुखी रहते थे। तो जब शेर जंगल से चला गया तो सब खुश होने लगे, क्योंकि उनको परेशान करने वाला जंगल में कोई बचा ही नहीं। ठीक है, तो इस रीडिंग को आप ध्यान से करना, ओके। अब निकालेंगे सभी बच्चे then page number nine eight ninety eight, page number आपका नाइन एट नाइन्टी एट। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है आपके मौखिक, क वाला देखिए, क, सभी जानवर शेर से क्यों परेशान थे? सभी जानवर शेर से क्यों परेशान थे? देखो बेटा, ये जो मैंने आपके क्वेश्चन हैं ये थोड़े लॉन्ग हैं आपके, इसलिए इस पेज पर नहीं आते। अगर मैं यहाँ लिखती तो आपसे लिखा नहीं जाएगा, इसलिए मैंने इसे एक नोटबुक में लिखा है जिसमें से देखकर आप लिख सकते हो। पहला क्वेश्चन है आपका, सभी जानवर शेर से क्यों परेशान थे? तो इसका आंसर है, शेर सभी जानवरों से शर्त लगाता था और उनके हार जाने पर उन्हें मारकर खा जाता था, इसलिए सभी जानवर शेर से परेशान थे। तो सभी की समझ में आया, सभी जानवर शेर से क्यों परेशान थे? क्योंकि वह शर्त लगाता था और उनको हार जाने पर उनको मारकर खा जाता था, इसलिए सभी जानवर परेशान थे। दूसरा है, शेर ने हाथी से क्या शर्त लगाई? ख वाला है, शेर ने हाथी से क्या शर्त लगाई? अब नोटबुक में देखेंगे सभी बच्चे। शेर ने हाथी से शर्त लगाई कि सामने पेड़ पर एक बंदर है, हम दोनों बारी बारी से ऊँची आवाज़ निकालेंगे, जिसकी आवाज़ से पेड़ बैठा, पेड़ पर पेड़ पर बैठा बंदर नीचे गिर जाएगा, वही जीतेगा। समझ में आया? शेर ने हाथी से क्या शर्त लगाई थी? तो शेर ने हाथी से शर्त लगाई थी कि सामने पेड़ पर एक बंदर है और हम दोनों बारी बारी से ऊँची आवाज़ निकालेंगे, जिसकी आवाज़ से पेड़ पर बैठा बंदर नीचे गिर जाएगा, वही जीतेगा। ठीक, प्रश्न नंबर तीन, थ्री वाला है, यानी ग वाला आपका। शेर के दहाड़ने पर बंदर ने क्या किया? शेर के दहाड़ने पर बंदर ने क्या किया था? शेर के दहाड़ने पर बंदर ने पेड़ की डाल कसकर पकड़ ली। बंदर ने अपनी चालाकी करी थी ना, हाथी को आइडिया समझाया था, बंदर ने चालाकी करी थी कि शेर दहाड़ेगा और मैं अपने पेड़ की डाल नहीं छोड़ूँगा और कसकर पकड़ लूँगा। तो शेर के दहाड़ने पर बंदर ने क्या किया? शेर के दहाड़ने पर बंदर ने पेड़ की डाल कसकर पकड़ ली। ठीक, तो ये क्वेश्चन है आपको अपनी नोटबुक नंबर फोर में लिखने हैं। ठीक है, नोटबुक नंबर फोर में लिखने हैं। नीचे है लिखित, ये नहीं करना है, ओनली मौखिक वाले क्वेश्चन आंसर आपको नोटबुक नंबर फोर में करने हैं। ठीक है, लिखित सही उत्तर चुनकर राइट लगाइए। क वाला है, धमक किसका नाम था? किसका नाम था धमक? शेर, खरगोश, हाथी। हाथी का। ख वाला है, सभी जानवर किससे परेशान थे? भालू, शेर, हाथी। शेर से, क्योंकि शर्त लगाता था ना और मारकर खा जाता था। शर्त कौन जीता? शेर, बंदर, हाथी। हाथी जीता था ना, क्योंकि उसने चिंगाड़ना शुरू कर दिया था और बंदर पेड़ से गिर गया था। अब देखो ये किसने कहा? क वाला है, आज तो तुम्हें मेरे साथ शर्त लगानी होगी। आज तो तुम्हें मेरे साथ शर्त लगानी होगी। किसने कहा था? शेर ने, हाथी ने? शेर ने। ख वाला है, मैं आपकी तरह नहीं दहाड़ सकता।
मैं आपकी तरह नहीं दहाड़ सकता। किसने बोला था? बंदर ने, हाथी ने? हाथी ने। ठीक है, नीचे वाला है, अगर आप शेर की जगह होते तो हाथी से जीतने के लिए क्या शर्त लगाते? आपको बताना है। ठीक है, क्या किसी को परेशान करना अच्छी बात है? अगर अच्छी बात है तो क्यों? ये आपको बताना है। ठीक है, then page number nine nine ninety nine. One वाला, सर्दी के दिनों में आप किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं? राइट का चिन्ह लगाइए। देखो ये है, ये क्या है? ये बटर है और ये है स्वेटर। तो क्या करते हैं हम? सॉरी, ये आइसक्रीम है, बर्फ़ यानी कि, और ये है स्वेटर, तो हम स्वेटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक, ये फैन है और ये टोपी है यानी कैप, तो हम कैप लगाते हैं। दूसरा है, हाथी का नाम धम्मक था, आप इन्हें क्या नाम देंगे? ये आपको स्वयं करना है, इसे हम नहीं करेंगे, इसलिए आपको जो भी आपको नाम अच्छा लगा आप उस नाम को दे सकते हो। भालू का आप क्या नाम रखना चाहोगे तो आप लिख सकते हो। शेर का क्या नाम रखोगे वो आप रख सकते हो। जैसे हाथी का नाम धम्मक था, ऐसे ही आप इनका नाम रख सकते हो। भालू का, शेर का, लोमड़ी का और खरगोश का, ये आपको करना है। ठीक है, आगे है, हाथी की तेज आवाज़ को चिंघाड़ना कहते हैं। इन पशुओं की बोलियों को क्या कहते हैं? मिलान कीजिए। देखो पहला पिक्चर है आपका गाय। गाय कैसे करती है? रंभाना। दूसरा है बकरी। बकरी कैसे करती है? मिमियाना। तीसरा है घोड़ा। घोड़े की आवाज़ कैसी होती है? हिन हिनाना। और इधर पिक्चर है कुत्ता। कुत्ता कैसे करता है? भौंकना। और एक गधा कैसे करता है? रेंकना। ठीक है, ये एनिमल्स हैं और ये इनकी आवाज़ है। ठीक है, then page number, then page number है आपका वन वन टू, यानी कि one hundred twelve, one hundred twelve. ठीक है, ये आपका एक और नाम, एक और नाम यानी कि एक ही चीज़ के दो नाम हो। ठीक, जैसे आसमान, आसमान का दूसरा नाम क्या होता है? आकाश। बारिश, बारिश का दूसरा नाम बरसात। फूल, फूल का दूसरा नाम क्या होता है? पुष्प। वृक्ष, वृक्ष का दूसरा नाम पेड़। नैया, नैया का दूसरा नाम नाव। पानी, पानी का दूसरा नाम जल। घर, घर का दूसरा नाम गृह।
माँ, माँ का नाम माता। चांद, चांद का नाम चंद्रमा। समझ में आया? आसमान का दूसरा नाम आकाश, बारिश का बरसात, फूल का पुष्प, वृक्ष का पेड़, नैया का नाव, पानी का जल, घर का गृह, माँ का माता और चांद का चंद्रमा। समझ में आया? चांद का चंद्रमा। और नीचे देखेंगे अब, चित्र देखकर इनके सही नाम पर राइट लगाइए। ये किसकी पिक्चर है? ये सूरज है या चांद? ये है सूरज, तो हम सूरज पे राइट का निशान लगाएंगे। देखो ये दूसरा है, ये बारिश हो रही है या खाली बादल बादल हो रहे हैं? बारिश नहीं है, बारिश हो रही है, देखो बूंदें गिर रही हैं, तो हम क्या करेंगे? बरसात। ये क्या है, किसकी पिक्चर है? ये माता जी हैं या घर है? ये माता है या घर? ये घर की पिक्चर है, तो किस पे टिक लगाएंगे? घर। ये तारा है या चांद है? आधा चांद है ना ये, तो ये क्या है? चांद। ठीक है। Then page number one one three, then page number one one three, लड़का और लड़की, यानी कि पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, इसमें जेंडर चेंज हो रहे हैं, मेल फीमेल, ये हमको बताना है इसमें। ये लड़का है और ये लड़की है। लड़का का क्या होता है? लड़की। लड़का मेल है और लड़की फीमेल है, ठीक, यानी कि लड़का पुल्लिंग है और लड़की स्त्रीलिंग। ये शेर है तो शेर का क्या होगा? शेरनी। जैसे लड़का का लड़की, अभी मैंने आपको बताया लड़का का लड़की और शेर का शेरनी। और ये मोर, मोर का मोरनी, मोर का मोरनी। मुर्गा, मुर्गा का मुर्गी, मुर्गा का मुर्गी। राजा का रानी, राजा का रानी। दादा का दादी। आपके दादाजी हैं और ऐसे ही उनके साथ कौन रहती हैं? आपकी दादी जी रहती हैं ना। जैसे आपके पापा हैं और फिर कौन है? मम्मी।
ठीक, जैसे भाई है फिर बहन, चाचा है फिर चाची है, ऐसे ही ये इनके नाम हैं। जैसे लड़का, लड़की, शेर, शेरनी, मोर, मोरनी, मुर्गा, मुर्गी, राजा, रानी, दादा, दादी। और नीचे है देखो ये सही जोड़े मिलाइए। देखो ये पिक्चर्स हैं, देखो किस किस की पिक्चर हैं। मुर्गा है एक साइड में, देखो लेफ्ट साइड में देखेंगे उल्टे हाथ की तरफ, इधर साइड में पहले मुर्गा है, फिर दादा है, फिर राजा है और फिर मोर है। ये सारे कौन हैं? मेल। और ये इधर कौन है? फीमेल। ठीक, ये मेल हैं और ये फीमेल हैं। ठीक है, सभी को ध्यान से वर्क करना है। अब पिक्चर देखेंगे, आपको मिलाना है। ठीक, ये क्या है? मुर्गा। तो मुर्गा का क्या बताया था आपको? मुर्गी। तो यहाँ से हम यहाँ लाइन लेके जाएंगे मुर्गी तक। ये हैं आपके दादाजी, और दादाजी के साथ कौन रहती हैं आपकी? दादी जी। तो हम यहाँ मिलाएंगे दादाजी से दादी जी। ठीक, समझ में आया? दादाजी के साथ दादी जी। ठीक है, और फिर है हमारा राजा, राजा के साथ रानी, राजा के साथ रानी। और फिर है हमारा मोर, तो मोर के साथ क्या आएगा? मोरनी। मोर के साथ मोरनी। ठीक है, तो ये सभी की समझ में आया कि लड़का के साथ क्या आता है? लड़की, और शेर के साथ शेरनी, और मोर के साथ मोरनी, और मुर्गा के साथ मुर्गी, और राजा के साथ रानी, और दादा के साथ दादी। ठीक है, तो ये सभी की समझ में आया बेटा, दादा के साथ दादी। और ये पिक्चर्स थे आपके, तो ये भी आपको समझ में आ गए होंगे कि मेल इधर हैं यानी पुल्लिंग, और ये फीमेल हैं स्त्रीलिंग। ठीक, समझ गए होगे बेटा आप? ठीक है, अब सभी को ध्यान देना है बेटा कि आपके वीकली टेस्ट आने वाले हैं और वीकली टेस्ट में जो आपको चैप्टर दिया गया है कि कौवा देखता ही रह गया, प्लीज़ प्लीज़ उसे ध्यान से समझने की कोशिश करें सभी बच्चे। उसी चैप्टर से बेटा आपके क्वेश्चन आंसर आएंगे, इसीलिए सभी बच्चे उस स्टोरी को ध्यान से पढ़ें, क्योंकि उसी स्टोरी में जो अंदर से भी क्वेश्चन एक दो आएंगे। ठीक है, जैसे कौवा दूर उड़ गया, क्या लेने के लिए उड़ गया था कौवा? तो कंकड़, कंकड़ बीच में भी लिखा हुआ है, इसलिए इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। ठीक है।